हेलो बच्चों, आज हम Mission Shikshan Samvad द्वारा संचालित दैनिक कार्यपत्रक में कक्षा एक में सबसे पहला लर्निंग आउटकम बच्चे दूर व पास की समझ विकसित कर लेते हैं पर चर्चा करेंगे। जैसा कि आप सभी को पता है कि कौन सी वस्तु हमसे दूर होती है और कौन सी वस्तु हमारे पास है। अब आप लोग यदि देखेंगे तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आपके पास होंगी, उनके नाम लिख लीजिए। जो आपसे दूर हैं उनके नाम बताइए, कौन-कौन सी वस्तुएँ हमसे दूर हैं। इसी से संबंधित यह कार्यपत्रक है और हम इसको हल करेंगे। तो देखिए सबसे पहले क्या दिया हुआ है इन्होंने, लर्निंग आउटकम है आज हमारा, बच्चे दूर व पास की समझ को विकसित कर लेते हैं। इस कार्यपत्रक को हल करने के बाद हमें यह पता चल जाएगा कि कौन सी वस्तु हमसे दूर है और कौन सी वस्तु हमारे पास है। तो दूर वाली वस्तु पर हमें गोला बनाना है और पास वाली वस्तु पर सही का निशान लगाना है। तो देखिए आगे क्या है, आगे हमें दिया हुआ है यहाँ दो, सबसे पहले चित्र में क्या है, दो घर बने हुए हैं। तो कौन सा घर पास है? हाँ, ये वाला घर हमारा पास है, इस पे हमने सही का निशान लगा दिया। और दूर कौन सा है? दूर ये वाला है, तो हमने इस पर गोला लगा दिया। अब हम दूसरे वाले चित्र पर आएंगे। दूसरे वाले चित्र में क्या दिए हैं, दो गाड़ियां चल रही हैं। अब कौन सी गाड़ी हमारे पास है, कौन से रंग की? नीले रंग की। नीले रंग की गाड़ी पर हमने सही का निशान लगा दिया क्योंकि ये हमारे पास है। और दूर कौन सी है? लाल रंग की गाड़ी, इस पर हमने गोला लगा लिया। अब हम आगे देखेंगे। आगे तीसरे चित्र में हमें दिया हुआ है दो नाव। तो कौन सी नाव हमारे पास है? बिल्कुल सही, ये वाली नाव हमारे पास है, तो हमने इस पे सही का निशान लगाया और जो नाव हमसे दूर है उस पे हमने गोले का निशान लगा दिया। अगले में कौन बना है? ऊंट, कैमल। इसको क्या कहते हैं? इसको रेगिस्तान का जहाज भी कहते हैं क्योंकि यह रेगिस्तान में बहुत आराम से बिना खाना और बिना पानी के बहुत दिन तक रह सकता है। अब इसमें हमारे पास कौन सा ऊँट है? हमारे पास ये वाला ऊँट है, इस पे हमने सही का निशान लगा दिया और जो हमसे दूर है उस पर हमने गोले का निशान लगा दिया। अब हम आगे बढ़ेंगे। आगे हमें दिए दो चित्र और दिए हैं। तो दो चित्र में क्या चिड़िया बनी है पहले चित्र में, तो पहले चिड़िया चित्र की चिड़िया कौन सी चिड़िया पास है? ये चिड़िया हमारे पास है, तो इस पर हमने सही का निशान लगा दिया और जो चिड़िया हमसे दूर है उस पर हमने गोले का निशान लगा दिया।
सबसे आखिरी चित्र में हमारे दो पेड़ दिए हुए हैं। उनमें कौन सा पेड़ हमारे पास है? ये वाला पेड़ हमारे पास है। तो पास वाले में क्या लगाना था हमें? सही का निशान लगाना था। और दूर वाले पे हमें क्या लगाना था? गोले का निशान लगाना था। तो इस तरह से हमें आज यह पता चला कि कौन सी वस्तु हमारे पास होती है जो हम, जिसे हम आसानी से देख लेते हैं या आसानी से छू सकते हैं, वह चीज़ हमारे पास होती है। और जिसे हम आसानी से नहीं छू सकते, वह चीज़ हमसे दूर होती है। इस तरह से ये कार्यपत्रक हमने हल कर दिया। धन्यवाद।